Hi, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. आज मैं बात करूंगी कि हम vitamins और minerals की कमी को कैसे पूरा कर सकते हैं। हमारी बॉडी में vitamins और minerals की कमी ना होने पाए, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए। जो लोग नॉन वेजिटेरियन होते हैं उनके अंदर vitamins और minerals की कमी कम देखी जाती है, बट जो लोग वेजिटेरियन होते हैं उनके अंदर vitamins और minerals की कमी ज़्यादा होती है। जो लोग वेजिटेरियन हैं वो अपने अंदर की vitamins और minerals की कमी को कैसे पूरा करें, क्या चीज़ हैं जो उन्हें खाना चाहिए, कौन कौन सी चीज़ों को उन्हें अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए, आज इसी के बारे में बात करूँगी। विटामिन या minerals की कमी से हमारी बॉडी पे बहुत ही बुरा असर पड़ता है। इससे हमें हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकता है, इससे हमारा कोलेस्ट्रॉल बढ़ सकता है, इससे हमें डायबिटीज़ हो सकता है या फिर हमें ब्लड प्रेशर की भी प्रॉब्लम हो सकती है। विटामिन और मिनरल की कमी से कई सीरियस डिसीज़ेस भी हो सकते हैं। इसकी कमी से हमें वीकनेस भी आ सकती है। बॉडी को हेल्दी बनाए रखने के लिए हमें विटामिन और minerals की ज़रूरत होती है। ये हमारी बॉडी के अंदर नए सेल्स को बनाता है। अगर हमारे अंदर विटामिन और minerals की कमी होगी तो इसका असर हमारे बोन्स पर, हमारे मसल्स पर, हमारी स्किन पर, हमारे हेयर्स पर, हमारे फेस पर हर जगह दिखाई देगा। तो इन सारी चीज़ों को अच्छा बनाए रखने के लिए, इन सारी चीज़ों को हेल्दी बनाए रखने के लिए हमें विटामिन और मिनरल की ज़रूरत होती है। आप अपनी डाइट में vitamin A, vitamin B, D, C और ई को ज़रूर से ज़रूर शामिल करें। विटामिन ए की कमी आपकी बॉडी में ना हो, इसलिए आप विटामिन ए से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उसे शामिल करना है अपनी डाइट में। आपको स्पिनच खाना है, आपको कैरेट लेना है, आपको स्वीट पोटैटो लेना है, आपको पपाया लेने हैं, आपको ब्रोकली लेने हैं और इसके अलावा आपको जितने भी मिल्क प्रोडक्ट हैं, मिल्क से बनी जितने भी प्रोडक्ट हैं उसे आपको अपनी डाइट में शामिल करना है। आपको सारे सीजनल फ्रूट भी लेना है। विटामिन बी के लिए आपको सोया, ओट्स, आलमंड्स, ग्रेन्स ये सब लेना है और विटामिन सी को भी आपको अपनी डाइट में शामिल करना है। अगर आप विटामिन सी लेते हैं तो इससे आपकी इम्यूनिटी जो है वो स्ट्रांग होती है। विटामिन सी जितने भी खट्टे फल पाए जाते हैं उन सब में विटामिन सी बहुत होता है, तो आपको विटामिन बी और विटामिन सी दोनों को ही लेना है। कैप्सिकम को भी आप शामिल कर सकते हैं, कैप्सिकम में भी विटामिन सी पाया जाता है, ये भी हमारे लिए अच्छा है। विटामिन डी हमारे जॉइंट पेन, हमारे बोन्स और टीथ के लिए ज़रूरी है। विटामिन डी ज़्यादातर लोगों का कम रहता है, ज़्यादातर लोगों को विटामिन डी की कमी होती है, चाहे वो किसी भी एज में क्यों ना हो। तो आप अपना हेल्थ चेकअप कराते रहें, आप इसको अपने रूटीन में ज़रूर शामिल करें और अगर आपके अंदर ये विटामिन डी की कमी है तो आप उसकी टैबलेट भी ले सकते हैं। आप डॉक्टर से कंसल्ट करके कोई भी टैबलेट ले सकते हैं। इसके अलावा आप विटामिन डी को दूर करने के लिए आप मॉर्निंग की धूप ले सकते हैं। मॉर्निंग की धूप बहुत अच्छी होती है, ये हमारी बॉडी को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देता है। विटामिन डी की कमी को पूरी करने के लिए आप मशरूम, दूध और पनीर लीजिए। विटामिन ई हमारे हेयर्स और हमारे स्किन के लिए ज़रूरी है, तो आप विटामिन ई की कमी को पूरी करने के लिए आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, आप आलमंड्स ले सकते हैं, आप कैशू ले सकते हैं या आप पीनट ले सकते हैं और स्पिनच भी आपको लेना है। विटामिन के भी हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी है। विटामिन के हमारी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करता है, तो विटामिन के को भी आपको अपनी डाइट में शामिल करना है। विटामिन के की कमी को पूरा करने के लिए आप ब्रोकोली लीजिए, आप एवोकाडो लीजिए, आप फाइबर वाली चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल करें, आप सैलड लें, आप बेरीज़ लें। जितना हो सके आप सैलड को अपनी डाइट में शामिल करें। आप सैलड में आप रेडिश ले सकते हैं, आप कैरेट ले सकते हैं, आप कुकुम्बर ले सकते हैं। आपको फाइबर वाली चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा लेना। हीमोग्लोबिन को भी बढ़ाना ज़रूरी है, तो हमारी बॉडी को आयरन की भी ज़रूरत होती है। आयरन की वजह से ही हमारी बॉडी में जो सेल्स होते हैं उन सारे सेल्स तक ऑक्सीजन अच्छे से पहुंचता है, तो हीमोग्लोबिन की कमी भी आपको नहीं होने देना है। इसके लिए आपको वॉलनट खाना है, आपको डेट्स लेना है, आपको बीटरूट लेना है, आपको स्पिनच लेना है, एप्पल लेना है, पोमेग्रेनेट लीजिए, आप गाजर लीजिए, आप आंवला लीजिए, आप सारी हरी सब्जियों को अपने खाने में इंक्लूड करिए। इसके अलावा आप जैगरी लीजिए और आपके घर में जो भी खाना बनता है उसमें आप आयरन की यूटेंसिल्स का यूज़ करिए। हरी सब्जियां जो हैं ये हर तरीके से हमें फ़ायदा देती है, तो हरी सब्जियों को तो आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें क्योंकि इसमें सारे ही vitamins और सारे ही minerals पाए जाते हैं, तो ये तो मस्ट है। हमारी बॉडी को कैल्शियम की भी ज़रूरत होती है। कैल्शियम जो है ये हमारे बोन्स के लिए ज़रूरी है, टीथ के लिए ज़रूरी है, मसल्स के लिए ज़रूरी है और हमारे माइंड के लिए भी ज़रूरी है। तो आप कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए आप मिल्क प्रोडक्ट लीजिए। इसके लिए आपको मिल्क तो लेना ही लेना है। आपको सारी तरीके की दालों को अपने डाइट में शामिल करना है। इसके अलावा आपको हरी सब्जियां लेनी है, आपको पनीर लेना है, आपको राजमा लेना है, आपको पीनट्स, लेंटिल पी, बीन्स और आलमंड्स को भी लेना है। इन सारी चीज़ों में भी कैल्शियम जो है वो बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इस तरह से इन सारी चीज़ों को आप अपनी डाइट में शामिल करके विटामिन और minerals की कमी को पूरा कर सकते हैं। मिलती हूँ अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। अपना ध्यान रखिए। Bye bye.